क्राइम स्टोरी अंधे प्यार में पागल महिला ने प्रेमी के साथ मिलकर पहले पती को तडपा तडपा कर मारा फिर मासूम बेटे को भी सुला दी थी मौत की नींद क्राइम स्टोरी अंधे प्यार में कातिल बनी महिला और उसके प्रेमी की कहानी जानकर रूह काप जाएगे पती और बेटे की हत्या करने वाली महिला और उसका प्रेमी दोनों जेल में सलाखों के पीछे हैं जिस प्यार के लिए दोनों कातिल बने वो भी अधूरा रह गया सुने, पूरी कहानी उत्तर प्रदेश के गोरकपुर जिले की 6 साल पहले की बह घटना जिसके बारे में सोचकर आज भी लोगों के रोंगटे खड़े हो जाती है विश्टे को शर्मसार करने वाली घटना को अंजाम देने वाली एक महिला दी जिसका जिक्र होते है, लोग उसे समाज में कलंग होने की संग्या देते है कहानी उस हत्यारुन की है, जिसने अंधे प्यार में पागर होगे प्रेमी के साथ मिलकर पती को मौत की मीन सुना दी हैरान करने वाली बात तो ये है, कि उसने प्यार में बाधा समझ कर अपने कलेजे के टुकडे बेटे को भी मौत के घाट उतार दिया। आईए हम आपको इस घटना की पूरी कहान बदा दे। पुलिस को दी थी लूट के बाद हत्या होने की सूचना। घटना गोरकपुर जिले के शहपुर के बसारत पुर अशोक नगर की है। 21 जनवरी 2016 की रात में डौम प्रकाश, यादव वो उनके मासूम बेटे नितिन की उनके घर में ही निर्मम हत्या कर दी गए। डॉक्टर की पतनी अरचना यादव ने पुलिस को लूट के लिए हत्या होने की सूचना दी थी। जबकी डौम प्रकाश की माँ बागेश्वरी देवी ने बहु पर बेटे और पूते की हत्या का आरोब लगाते हुए पुलिस को तहरीर दी। उस वक्त सर्विलांस कॉल डिटेल की मदद से पुलिस ने 24 घंटे के अंदर घटना की गुत्थी सुलजा ले और अरचना यादव उसके प्रेमी अजय यादव जो फिरोजाबाद का रहने वाला है तोनों को गिरफतार कर जेल भेज दिला। जेल रहते ही 2020 में दोनों को कोट ने उम्रकैद की सजा सुना दी। अरचना अपनी ससुराल वालों से प्रेम संबंध छिपाने के लिए प्रेमी से दूसरे सिम कार्ड से बात करती थी। उसे बात करने के लिए सिम फोन में लगाती थी और बात खत्म होने के बाद सिम बदल देती थी लेकिन उसके पती को शक हो गया था जिसके बाद उसने प्रेमी को बुला कर वारदात को अंजाम देया पती को शक होने के बाद अर्चना का प्रेमी घटना वाले रात उसके घर पहुचा इसके बाद दोनों ने मिलकर घर में सो रहे टो उम्प्रकाश यादव की हथ तोड़े से मार का बेरहमी से हत्या कर दी। इस दौरान बेटा नितिन भी जग गया। इस दौरान खून से लथ भट पिता को तड़पते देख वह अपनी मां के गोद में जाकर छिप गया। इस पर अरचना ने प्रेमी से बेटे को भी मारने की बात कही लेकिन उसने ऐसा करने से मना कर दिया। जिसके बाद अरचना ने खुद ही बेटे का गला घूट कर उसकी हत्या कर दी। साल की सजा के दौरान कई बार दोनों ने मिलने की अरजी दाखिल की, लेकिन अनुमती ना मिलने के कारण कभी मिलना सके।